Welcome and welcome back to my channel. So आज की वीडियो में हम फिर से वेस्ट मटेरियल्स का यूज़ करके कुछ होम डेकोर आइडियाज़ मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लेना। सो चलो फटाफट से आज की ये वीडियो स्टार्ट कर।
सो, आज के फ़र्स्ट डीआईवाई को बनाने के लिए मैं इन कुल्हड़ का यूज़ करूँगी और नीचे की साइड हमें इनमें होल करना है। पहले हम इन्हें पानी में भिगो लेंगे कुछ देर के लिए, उसके बाद हम होल करेंगे तो ईजिली इनमें होल हो जाएगा। मैं यहाँ पे सीज़र की हेल्प से यहाँ पे होल कर रही हूँ और तीनों कुल्हड़ में होल करने के बाद हम इसके ऊपर कलर अप्लाई करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे होल कर लिया है इसमें। एंड इसी तरीके से मैं दो और कुल्हड़ यहाँ पे ले रही हूँ, उनमें भी मैं यहाँ पे होल कर लूँगी। होल करने के बाद मैं यहाँ पे वाइट कलर को अप्लाई करूँगी ताकि जब भी हम इसके ऊपर कोई और कलर करें तो अच्छे से एकदम निखर के आए कलर। अगर हम डायरेक्ट कलर करते हैं तो कलर अच्छा नहीं लगता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए तीन डिफरेंट कलर्स का यहाँ पे यूज़ किया है। और तीनों को मैं यहाँ कुल्हड़ पे अलग अलग यहाँ पे अप्लाई कर दूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पे छोटे वाले जो मिरर्स होते हैं उनको मैंने यहाँ पे लगाया है और वाइट कलर्स की हेल्प से मैंने यहाँ पे डॉट रख दिए जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहे थे। उसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए बीट्स डाले हैं, उसके बाद कुल्हड़, फिर अगेन हम कुछ बीट्स डालेंगे और फिर उसके बाद कुल्हड़, इस तरीके से एक हैंगिंग हम यहाँ पे बना लेंगे। और ये बीट्स भी मैंने घर पे ही बनाए हैं। अगर आप इनको बनाना सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बता देना। ये देखिए इस तरीके से मैंने एक हैंगिंग यहाँ पे तैयार कर ली है। तो चलो इसका फाइनल लुक देख लेते हैं। तो अब चलते हैं हमारे सेकंड डीआईवाई की तरफ। उसके लिए मैं यहाँ पे आइसक्रीम स्टिक्स का यूज़ करूँगी और इससे हम एक key holder बनाने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखना। बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है। आपको बस जैसे मैं स्टिक्स यहाँ पे अरेंज कर रही हूँ उसी तरीके से आपको भी अरेंज कर लेना है। और मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करने के लिए फेविकॉल एस का यहाँ पे यूज़ करूँगी। तो आप कोई और ग्लू का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे इन्हें पेस्ट कर लिया है। पेस्ट करने के बाद मैंने स्टिक को कुछ इस तरीके से टू पार्ट्स में डिवाइड किया है और पीछे की साइड यहाँ पे देखिए हम एक घर का यहाँ पे एक डिज़ाइन क्रिएट कर रहे हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे देखिए एक बड़ी साइज़ की आइसक्रीम स्टिक ली है, एक छोटी साइज़ की ली है और उन्हें आपस में यहाँ पे स्टिक कर दिया है। इनका जो मेज़रमेंट है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे ले सकते हो, छोटा बड़ा किस कितना भी आप इसे कर सकते हो। मैंने यहाँ पे तीन बनाए, ये हम एल साइज शेप के कुछ इस तरीके से इसे बना लेंगे और तीनों को यहाँ पे पेस्ट कर दिया है।
उसके बाद बस सिंपली हमें इसके ऊपर कलर अप्लाई करना है। जो भी कलर्स आप यहाँ पे करना चाहते हो वो कर सकते हो। मैंने यहाँ पे तीन कलर्स का यूज़ किया है, pink, sky blue and yellow colour का मैंने यहाँ पे यूज़ करके एक प्यारा सा key holder यहाँ पे रेडी किया है। आप लोग प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बता देना आपको आज के ये वाले डी कैसे लगे हैं और नेक्स्ट वीडियो में आप किस तरीके के डी देखना पसंद करेंगे ये भी मुझे कमेंट्स में बता देना। तो चलो अब देख लेते हैं इसका फाइनल लुक।